यहां पर ये आदमी एरोपलेन के भार देखता है तो हावा में एक सार्क उल रही होती है उसको अपनी आखों पर भरोसा नहीं होता उसको लगता है कि उसके आखों में एल गुस चुका है तो वो अपनी आखों को अच्छे से साफ करके दोबारा से देखता है तो अब एक सार इरोपलेन के ऊपर आकर बेट चुकी थी यह देखकर उसकी फटकर चार हो जाती है और वो सबको चिलाता है कि भार सार्ख है वहाँ बेटे सभी लोग उसको कहते हैं भाई तुने ज़्यादा पी ली लेकिन जब सब लोग इरोपलेन के भार देखते हैं तो भार सही में बहुत सारी सार्क्स उड़ रही होती है फिर एक सार्का कर सीधे एरोपलेन के इंजन में गुस जाती है जिसे की इंजन फट जाता है और बहुत तेज दमाका हो जाता है जिसे की पूरा एरोपलेन हिल जाता है पाइलेट की विंडो में भी एक सार काकर फस चुकी थी फिर एरोपलेन का जलता हुआ इंजिन हवा में वे से ही उड़ गया और उसने जाते जाते एरोपलेन में छेद भी कर दिया अब एरोपलेन में बेटे सबी यातरी बहुत जादा डर जाते हैं और मुँ फाड कर चिलाने लग गई थे उतने में हवा में उड़ती हुई एक सार काती है और लड़की का सर एक बार में ही उड़ा देती है पाइलेट भी सारे निपट चुके थे तो ये लड़का जल्दी से पाइलेट की सीट पर बेट जाता है और उस एरोपलेन को जमीन पर लेंड करवा देता है